हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और अल्लाह पाक आप सभी को हमेशा हमेशा अपनी फैमिली के साथ खुश रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो फ्रेंड हाजिर हैं हम आज फिर से आप लोगों के सामने अपने नए व्लॉग के साथ। तो चलिए फ्रेंड हम अपना व्लॉग स्टार्ट कर रहे हैं। तो फ्रेंड अभी हो रहा है मॉर्निंग का वक्त और मैं यहाँ पर चावलों को फ्राई कर रही हूँ। तो फ्रेंड कल रात के है ना हमने ज़्यादा चावल बना लिए थे तो वो बच गए थे, तो फिर हमने सोचा उसे नाश्ते में हम फ्राई कर लेते हैं। तो मैं उन्हें फ्राई कर रही हूँ। तो फ्रेंड देखिए मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है और इसमें हम राई और जीरे का बघार लगा देंगे, यानी कि तड़का लगा देंगे। और फिर इसमें हम डालेंगे कटी हुई प्याज और प्याज को हमें थोड़ा फ्राई कर लेना है। फ्राई करने के बाद हम इसमें हरी मिर्च ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक करें। और हमेशा की तरह ही कहूँगी फ्रेंड कि अगर आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो साथ ही में एक प्यारा सा कमेंट्स भी ज़रूर से करें ताकि हम आपको अगले दिन thanks बोल सकें। और फिर देखिए प्याज हमारी अच्छे से फ्राई हो गई है, हमने उसमें डाल दी है हरी मिर्च। अब हमें दो से तीन मिनट हरी मिर्च को भी फ्राई कर लेना है और फिर इसमें हम हल्दी पाउडर को डाल देंगे। और फिर इसके बाद फ्रेंड हमें दो से तीन मिनट इसे फ्राई करना है और फिर इसके बाद हम इस मसाले को हम चावलों में मिला देंगे। अगर आपका बर्तन बड़ा है ना फ्रेंड तो आप लोग बड़े बर्तन में ही चावल डाल दें। अब हमारा ये फ्राई पैन छोटा है इसलिए हमने इसमें मसाले को फ्राई कर लिया है और फिर हम इसे चावल में ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और चावल फ्रेंड हमारे फ्रिज में रखे हुए थे तो इसके लिए ठंडे हैं, तो फिर हम इसे फ्राई कर कर स्लो गैस पर पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे ताकि ये अच्छे से गर्म हो जाए। और बहुत ही सिंपल रेसिपी है फ्रेंड, ये झटपट से फ्राई हो जाते हैं, हमें ज़्यादा वक्त भी नहीं लगता है। तो फ्रेंड हमारे यहाँ पर कभी भी रात में चावल इस तरह से बच जाते हैं ना तो हमारे बड़े बेटे को बहुत ज़्यादा से पसंद है चावल फ्राई, तो वो रात में ही बोल देता है कि अगर चावल बच जाए ना तो मुझे सुबह में उसे फ्राई करना है। तो फ्रेंड हमारे तीन बेटे हैं और तीनों के नाश्ते की फरमाइश अलग-अलग होती है, वो तीनों अलग-अलग चीज़ खाना पसंद करते हैं। और फिर यहाँ पर देखिए मैंने चाय बनने रख दी थी। चाय तो वैसे हमने फ्रेंड सुबह ही बना ली थी, मतलब आधे घंटे पहले मैंने बना ली थी और जब मैं उठी थी। और फिर इसके बाद फिर बच्चे उठते हैं, फिर आ, मैंने सोचा कि अब उसको गर्म कर लेती हूँ। तो दूध और पत्ती शक्कर डालकर मैंने उसे गर्म कर ली। और यहाँ पर देखिए चावल अच्छे से बन गए हैं और फिर मैंने इसे इसमें हरा धनिया डाल दिया है। हरा धनिया डालकर और अब मैं इसे प्लेट में निकाल कर उसे दे। फ्रेंड, हमारा जो बड़ा बेटा है ना, उसे चावल फ्राई खाना बहुत अच्छा लगता है नाश्ते में। और जो दूसरे नंबर का बेटा है उसे रोटी फ्राई करके खाना अच्छा लगता है नाश्ते में। और जो तीसरे नंबर का है उसे पराठा खाना और बिस्किट और टोस्ट खाना अच्छा लगता है। तो फ्रेंड, इसके लिए फिर हम आ, उन तीनों के लिए अलग अलग चीज़ बना देते हैं। तो इस वजह से फ्रेंड मैं सुबह सुबह का ज़्यादातर व्लॉग नहीं बना पाती हूँ। सुबह व्लॉग ज़्यादातर मैं स्टार्ट नहीं करती हूँ। और फिर देखिए हमारा चाय नाश्ता हो गया है। और फिर ये मिर्चियाँ देखिए मैं लेकर आई थी कल मार्केट से, तो आज मैं इसका अचार बनाऊंगी और मिर्ची फ्राई करूंगी खट्टी सी, जो तीखी और खट्टी मिर्ची होती है ना, वो फ्राई करूंगी, जिसे हम रोटी से पेट भरकर खा लें। तो पहले हम कपड़े धो लेते हैं, क्योंकि फ्रेंड आज हमारे यहाँ थोड़ा मौसम अच्छा हो रहा है और हमारे यहाँ पर कपड़े भी बहुत ज़्यादा इकट्ठे हो गए हैं। बच्चे हमारे रोज़ चेंज करते हैं, कभी-कभी तो एक दिन में दो बार भी चेंज कर लेते हैं। तो इसके लिए कपड़े बहुत ज़्यादा इकट्ठे हो गए हैं और बच्चे बोल रहे हैं कि आज तो हमारे कपड़े आप धो ही देना। तो इसके लिए फिर मैंने सोचा कि आज मैं कपड़े धो लेती हूँ पहले और उसके बाद फिर मैं किचन का काम सब करूँगी, क्योंकि फ्रेंड हमारी जो वॉशिंग मशीन है ना, वो हमने ऊपर रख रखी है। तो उसको फिर हम कपड़े धोते हैं ना, तो फिर हमें बार बार ऊपर नीचे होने में पैर दुखने लग जाते हैं। इसलिए जिस दिन मैं कपड़े धोती हूँ ना, तो मैं ऊपर ही रहती हूँ और फिर कपड़े पूरे वॉश करके धोकर और फिर मैं नीचे आ जाती हूँ, फिर मैं नीचे का काम कर लेती हूँ। और अगर वक्त होता है तो नीचे का पूरा काम करके ही फिर मैं ऊपर कपड़े धोने जाती हूँ। लेकिन अभी क्या है ना कि पानी का कोई भरोसा नहीं है और पानी कभी आ जाए, तो इसलिए मैंने सोचा कि आज पहले मुझे कपड़े धो लेना चाहिए। तो मैं कपड़े इस तरह धोती हूँ कि मैंने देखिए पहले ये लाइट कलर के कपड़े हैं ना फ्रेंड, पहले मैं ये धो लेती हूँ और जो डार्क कलर के कपड़े होते हैं ना फ्रेंड, वो मैं बाद में धोती हूँ, क्योंकि लाइट कलर के कपड़े हमारे मतलब जल्दी साफ़ हो जाते हैं और गंदे पानी में अगर हम बाद में डालेंगे तो फिर वो और ज़्यादा से गंदे दिखने लगते हैं। तो इसलिए मैं लाइट कलर के कपड़े पहले ही धो लेती हूँ। और फिर फ्रेंड कपड़े धोते धोते मुझे पता चला कि सर्फ तो हमारे यहाँ पर था ही नहीं, ख़त्म हो गया था, बिल्कुल थोड़ा सा ही सर्फ था और कपड़े थे हमारे बहुत ज़्यादा ढेर सारे। तो फिर इसके लिए हमने आधे कपड़े धोए और आधे नहीं धोए। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं माशाल्लाह से मौसम कितना अच्छा हो रहा है, लेकिन इस मौसम का तो फ्रेंड कुछ कह ही नहीं सकते।
क्योंकि मैं कपड़े धोकर और नीचे आ गई थी अपना किचन का काम करके। फिर मैं दोपहर में अपने वीडियो में वॉइस ओवर करती हूँ फ्रेंड, तो मुझे दोपहर का वक्त ही ठीक लगता है वॉइस ओवर करने के लिए, क्योंकि घर में थोड़ा सुकून रहता है उस वक्त। तो इसके लिए तो फिर मैं वॉइस ओवर कर रही थी अपने रूम में और फ्रेंड मुझे बाहर की आवाज़ मतलब हमारे रूम तक नहीं आ पाती है और इतना ज़ोरों से पानी आया ना, इतना ज़ोरों से कि जो हमने कपड़े धोए थे ना वो हमारे कपड़े पूरे तर-बतर हो गए और पूरे कपड़े गीले हो गए। तो फिर मुझे आ, हमारा बेटा बाहर से आया तो उसने बोला कि आपने कपड़े नहीं उठाए क्योंकि पानी इतनी तेज़ आ गया। तो फिर मैंने बोला कि यार मुझे तो कुछ भी नहीं मालूम है कैसे पानी आ गया, कुछ आवाज़ ही नहीं आई। और फिर देखिए फ्रेंड हमारे यहाँ पर इस वक्त ये कीड़े जो हैं ना उड़ने वाले, ये इतना परेशान कर रहे हैं और ये बहुत तेज़ी से उड़ते हैं, हमारी आँख नाक में भी लग जाते हैं ये कभी, ये अनाधून उड़ते हैं फ्रेंड, हमारे कहीं पर भी लगे। और ये इतने मोटे मोटे होते हैं ना कि ये अगर हमारे ऊपर आ जाते हैं तो मतलब बहुत अजीब सा लगता है। तो ये देखिए मैं इसे इन्हें भगा रही हूँ, हमें इनकी वजह से फ्रेंड हमारा गेट लगा कर रखना पड़ता है। आ, तो अब वो अपनी फ्रेंड को बोलने गया है कि अब हमें यहाँ पर नहीं आना चाहिए, ये हमें मार डालेंगी, तो इसके लिए। और फ्रेंड देखिए हमारे कपड़े वॉश हो गए हैं और अब मैं अपने कपड़े डाल कर आ जाऊंगी, क्योंकि अभी तो फ्रेंड है ना मैं एक एक बार ही कपड़े धोकर डाल कर आ रही थी, क्योंकि मैंने सोचा कि धूप आ रही है तो अच्छे सूख जाएंगे, लेकिन ऐसा क्या मालूम था फ्रेंड कि हमारे कपड़े पूरे गीले हो जाएंगे। और सच में आज भी फिर हमने है ना रूम में रस्सी बांध कर हमारे कपड़ों को डाल के रखा हुआ है। अब देखो अल्लाह ने चाहा तो सूख जाएंगे, वरना फिर जब धूप निकलेगी जब हम उन्हें डालेंगे ऊपर छत पे। और फिर देखिए अब हम कपड़े ड्रायर हो गए हैं हमारे, अब हम इन्हें ऊपर डालकर आ जाएंगे। तो फ्रेंड एक बार हम आप लोगों से फिर से बोलेंगे कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड आप लोग वीडियो देखते देखते ही कर लो फ्रेंड यार, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आप लोगों के लिए ही तो हम वीडियोस बना रहे हैं, वरना हम क्यों बनाएंगे वीडियो, आप लोग हमें सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो। और फ्रेंड हमें वीडियो बनाने में ना बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, तो हम आप लोगों के लिए ही तो मेहनत कर रहे हैं और आप लोग ही हमें सपोर्ट नहीं करेंगे तो फिर हम किसके लिए वीडियोस बनाएंगे। तो इसके लिए प्लीज़ प्लीज़ आप लोग हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें और आप लोगों को एक प्यारा सा कमेंट्स भी ज़रूर से करना है साथ ही में। और देखिए छत पर कितनी ज़्यादा हवा चल रही है फ्रेंड, इतनी हवा चल रही है कि देखिए कपड़े हमारे इस तरह से उड़ रहे हैं। और अभी हमने हमारे यहाँ पर रस्सी नहीं बांधी है क्योंकि हम अभी नए शिफ्ट हुए हैं ना फ्रेंड हमारे घर में, हमने आप लोगों के साथ पहले भी शेयर किया हुआ है, तो इसके लिए। और हमारे हस्बैंड को इतना टाइम नहीं होता है कि वो जल्दी घर आ जाएं और हमारा कुछ घर का काम वगैरह भी थोड़ा सा कर ले, मतलब उनकी जब छुट्टियां लगती हैं ना, जैसे दीपावली, राखी, और जो भी त्यौहार होते हैं, जब उनकी छुट्टियाँ लगती हैं ना तो वो फुल फोकस अपना घर पर ही देते हैं। तो फिर जब देखेंगे, जब करवा लेंगे हम सब काम। और फिर देखिए हमने यहाँ पर मिर्चियाँ फ्राई कर ली हैं, बहुत ही यम्मी सी टेस्टी सी मिर्चियाँ। तो फ्रेंड ये बहुत ज़्यादा स्पाइसी और खट्टी सी मिर्चियाँ हैं। अगर आप लोगों को इसकी रेसिपी देखनी है ना तो हमने इसकी रेसिपी अलग से अपलोड कर दी है आप लोगों के लिए, तो आप लोग चैनल पर जाकर देख सकते हैं। और साथ ही में इसके जो हमने इंस्टेंट अचार बनाया है ना इन इन्हीं मिर्ची का, तो हमने वो भी आप लोगों के साथ में शेयर कर दिया है, तो आप लोग वो भी जाकर देख सकते हैं। मतलब दोनों एक साथ ही अपलोड हैं। तो फ्रेंड ये देखिए हमने बना लिया है। तो फ्रेंड दस रुपए की मिर्ची में हमने ढेर सारा अचार और ढेर सारी मिर्ची फ्राई बना ली है। अगर हमारे यहाँ पर सब्ज़ी नहीं है, हमें कुछ खाने में सब्ज़ी समझ में नहीं आ रही है, तो हम इस मिर्ची से पेट भर के रोटी खा सकते हैं। और फिर देखिए हो गया था फ्रेंड शाम का वक्त और अब हम चाय बना रहे हैं। चाय पीते हैं, थोड़ी अपने अंदर एनर्जी लाते हैं, क्योंकि हम दोपहर में वॉइस ओवर करते हैं, आप लोगों से बातें करते हैं, तो हमारी एनर्जी डाउन हो जाती है, तो इसके लिए। और चाय तो आप लोगों को पता ही है हमें कितनी ज़्यादा पसंद है। तो चाय तो अगर हम दिन में तीन या चार बार भी पिए ना तो भी कम है। लेकिन फ्रेंड चाय पीने से फिर ये भी सोचते हैं कि कभी फिर से हम ज़्यादा मोटे ना हो जाएं, हमने बड़ी मुश्किल में अपना वेट लॉस किया है, तो इसके लिए फिर मैं चाय थोड़ी कम करती जा रही हूँ। तो फिर भी मैं दिन में तीन से चार बार तो पी ही लेती हूँ। और फिर देखिए हमने अचार को वहाँ पर रख दिया है और मैं थोड़ी थोड़ी देर में इसे हिलाती जा रही हूँ ताकि जो इसका नींबू का रस इसमें हमने डाला है ना फ्रेंड, वो अच्छे से पूरी मिर्चियों में मिल जाए। और फ्रेंड आप लोगों में से किस किस को चाय पीना बहुत पसंद है तो आप लोग हमें कमेंट्स करके ज़रूर से बताएं। और फ्रेंड हम लोग फिर चाय पी रहे थे ना, तो हमारा बेटे ने हमसे बोला कि कल तो आपने कितनी जल्दी जल्दी काम कर लिया था मार्केट जाने के चक्कर में। तो फिर मैंने उससे बोला कि हाँ, मार्केट जाने की तो खुशी अलग होती है, क्योंकि हम शॉपिंग करके जो लाते हैं मार्केट से, तो इसलिए फ्रेंड अगर आप लोगों ने हमारी कल की वीडियो नहीं देखी है ना शॉपिंग की, तो आप लोग उसे भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड देखिए जो नींबू थे ना हमारे, हमने नींबू जो मिर्ची में नींबू का रस डाला है तो उसके छिलके बच गए थे, तो अब हम इसका मीठा अचार आप लोगों को बनाकर बताएंगे। तो इसके लिए हमने नींबू को जो छिलके हैं ना उसको अच्छे से धो लिया था और उसे मतलब छोटा-छोटा थोड़ा कट कर लिया है, मतलब आधे छिलके में से भी आधा कट कर लिया था। और फिर इसके बाद मैं इसे है ना बॉईल कर लूँगी अच्छे से, इसे हम बॉईल कर लेंगे ताकि जो इसका कड़वापन है ना फ्रेंड वो सभी निकल जाएगा और जो नींबू के छिलके हैं ना वो थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे, नरम हो जाएंगे। तो इसके लिए फ्रेंड आप लोगों को इसे है ना उबाल लेना है। तो आपको पाँच से दस मिनट के लिए आपको इसे उबाल लेना है। उबाल कर आप इसे चलनी में डाल दें ताकि इसका जो पानी है ना वो सभी निथर जाए। आप इसे चलनी में रखेंगे और ये अच्छे से पानी निथर जाएगा और थोड़े से सूख जाएंगे। फिर हम आपको आगे की प्रोसेस बताते हैं। तो देखिए फ्रेंड, नींबू अच्छे से बॉईल हो गए हैं और हमने उसे चलनी में निथरने के लिए रख दिया है। अब हमें लेना है एक बर्तन और उसमें हमें थोड़ी सी राई और थोड़ा सा जीरा और थोड़ी सी सौंफ, मतलब आधा आधा चम्मच आप लोग ले सकते हैं। मतलब आप अपनी जो नींबू की क्वांटिटी है ना फ्रेंड, उसके हिसाब से ये लें, क्योंकि नींबू ज़्यादा होंगे तो वो ज़्यादा लेना है और कम होंगे तो फिर कम लेना है। और हल्का हल्का हमें इसे सेक लेना है और फिर इसके बाद हमें इसे दरदरा सा पीस लेना है। तो उसके बाद में फ्रेंड फिर हमें चाशनी बनाना है, मतलब चिपचिपी सी चाशनी। चाशनी में ऐसा नहीं है फ्रेंड कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा गाढ़ी चाशनी बनानी है, ज़्यादा तार वाली चाशनी बनानी है, सिर्फ चिपचिपी सी चाशनी आप लोगों को बनानी है। तो फ्रेंड जो आपकी चाशनी बन रही है ना तो वो पाँच से छः मिनट में बन जाएगी। आपको इसमें है ना पानी ज़्यादा नहीं डालना है। अगर आप पानी ज़्यादा डालेंगे ना तो फिर चाशनी बनने में बहुत ज़्यादा वक्त लगता है। आप किसी भी चीज़ की चाशनी बनाएं ना फ्रेंड तो उसमें आप पानी थोड़ा कम ही डालें ताकि आपकी चाशनी जल्दी से बन जाए। और फिर देखिए चाशनी बन गई है। अब हम इसमें डाल देंगे ये नींबू के बॉईल छिलके। तो ये नींबू के छिलके इसमें डाल दिए और फिर साथ ही में हम इसमें राई जीरा सौंफ ये भी डाल देंगे और फिर हमें इसे अच्छे से चलाना है। और फ्रेंड जब आप लोग नींबू को चाशनी में डालेंगे ना तो जो चाशनी है ना वो थोड़ी सी और पतली हो जाएगी छिलके डालने के बाद, तो आप लोगों को घबराना नहीं है, वो थोड़ी देर बाद फिर से गाढ़ी हो जाएगी। और फिर साथ ही में देखिए हमने इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। तो लाल मिर्च पाउडर डालने से फ्रेंड ये खट्टा मीठा तीखा सा हमारा अच्छा सा अचार बनके तैयार हो जाएगा, मतलब मुरब्बे जैसा ये लगेगा। तो फ्रेंड इस तरह से आप लोग भी ज़रूर से ट्राई करें। तो देखिए हमारा अचार नींबू का माशाल्लाह से बनके तैयार है और ये बहुत ज़्यादा अच्छा बना था। और फ्रेंड नींबू को जब हम बॉईल करते हैं ना तो हम इसके लिए करते हैं कि जो नींबू में के छिलकों में कड़वापन होता है ना वो ख़त्म हो जाए और फिर जो हम इसका अचार बनाएंगे ना तो वो अचार अच्छा बने, मतलब कड़वा ना लगे। तो फ्रेंड आप लोगों को मैं बता दूं कि मतलब ये कड़वा नहीं बना है, मतलब मामूली सा मतलब लग रहा था लेकिन ज़्यादा नहीं लग रहा है। और देखिए रोटियां हमारी यहाँ पर बन गई हैं और आटा हमने सुबह नाश्ते के लिए उठा के रख दिया है। तो चलिए फ्रेंड अब हम हमारी बकबक को यहीं पर स्टॉप करते हैं। तो अब हम आप लोगों से कल मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।